हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका Satish. Welcome to my YouTube channel. आज हम जानेंगे बच्चों के माइलस्टोन के बारे में। तो आपने सुना होगा कि एक साल का बर्थडे, दो साल का बर्थडे, लेकिन हर महीने बच्चों का ना हर महीने का माइलस्टोन चेक करना है कि उन्होंने क्या अचीव किया है, कि इस महीने उन्होंने क्या अचीव किया, अगले महीने उन्होंने क्या अचीव किया है। तो वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं जब हम बच्चों से डील करते हैं। तो आजकल प्रॉब्लम क्या है कि आ, बच्चे ना ज़्यादा बोल नहीं पा रहे हैं, बहुत ही लेट से बातें आ रहे हैं। बहुत सारे बच्चे हॉस्पिटल आते हैं, फिजियोथेरेपी के पास आते हैं, डॉक्टर के पास आते हैं, हमारा बच्चा चल नहीं पा रहा है, हमारा बच्चा बातें नहीं कर रहा है। अगर आ भी रहा है तो बहुत ही लेट आ रहा है। कारण क्या है कि पेरेंट्स फोकस नहीं कर पा रहे हैं। पहले जॉइंट फैमिली थे, जो बड़े थे उनको पता था कि बच्चों को कब क्या आना चाहिए, लेकिन आजकल सारे सिंगल फैमिली हो गया, फैमिली हो गया, तो पता नहीं चलता है कि यार बच्चों को कौन सी उम्र में क्या आना चाहिए। तो डॉक्टर के पास आते हैं, फिजियो के पास आते हैं, फिर हम उन्हें मदद करते हैं। लेकिन बिना उनके पास जाए आप घर में भी कुछ चीज़ें होते हैं वो देख सकते हो और बच्चों में वो इम्प्रूवमेंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है वो फोकस कर सकते हो। तो एक होता है कम्युनिकेशन कि बच्चा बोलना इस उम्र, जैसे कि इसका अभी फाइव मंथ कंप्लीट हो गया आज, सो जीरो से फाइव मंथ्स हो गया है, तो फाइव मंथ्स का आज सोच लो माइलस्टोन का बर्थडे है। तो जैसे कि जो फाइव मंथ कंप्लीट कर लेते हैं तब हम इस तरह फाइव मंथ का करते हैं। तो अभी क्या क्या आना चाहिए, तो बच्चों को अभी एटलीस्ट जो हम बोल रहे हैं उसको कॉपी करना आना चाहिए। जैसे कि मैं कभी-कभी कोई आवाज़ निकालता हूँ तो उस आवाज़ का कॉपी करना चाहिए, या हम माँ बोल रहे हैं तो माँ बोलने का, पापा बोलने का, दादा बोलने का, उस तरह के कुछ दो शब्द ऐसे कुछ बोल रहे हैं हम, उसे बच्चे को कॉपी करना आना चाहिए। तो वो है कम्युनिकेशन कि बच्चा कम्युनिकेट कैसे कर रहा है, या जब आप उसको देख रहे हो तो वो आपके तरफ हाथ फैलाना चाहिए, या फिर आप जब बुला रहे हो वो टर्न होकर देखना चाहिए कि हाँ मुझे ही बुला रहे हैं। तो घर में हमेशा एक ही नाम ज़्यादा बुलाओ, जिससे क्या होता है कि कम्युनिकेशन बढ़ता है। तो वो देखता है कि हाँ जी मुझे ही बुला रहे हैं, या फिर जब आप टैप कर रहे हो तो आपकी तरफ देख रहे हैं, हाँ जी बोलिए क्या बोल रहे हो। तो वो कितना भी फोकस हो, जब आप बुलाओगे तो वो देखना चाहिए। और दूसरी बात है कि मिरर देखना, जैसे कि वो अपने आप टर्न हुआ, आप देख रहे हो इस वीडियो में अपने आप ही टर्न हुआ है। तो पांचवा महीना जब कंप्लीट हो रहा है तो बच्चा अपने आप ही टर्न होना चाहिए, अपने आप मिरर में देखना चाहिए, उसको अच्छा लगना चाहिए कि मिरर में देखने का। नेक्स्ट क्या होता है कि देखो उसका ग्रिप देखो कितना स्ट्रांगली ग्रिप किया हुआ है, वो ग्रिपिंग आना चाहिए।
और इस तरह के जो थ्रेड्स है, थ्रेड्स को पकड़कर निकालना, छोटा सा पीस जो होते हैं उस पीस को, जैसे कि आ, मटर बोलते हैं, मटर जैसे छोटे छोटे चीज़ों को पकड़कर मुंह में डालने की ट्राई करना चाहिए। और जब ये सब कुछ करवा रहे हो तो बगल में पेरेंट्स रहना मस्ट एंड शुड है, क्योंकि वो मुंह में डालते हैं, हर चीज़ मुंह में डालते हैं। जैसे ये कपड़ा है मुंह में डालते हैं, कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर ग्रीन पीस दे रहे हो, पकड़ना अच्छी चीज़ है, लेकिन वो मुंह में डालना अच्छी चीज़ नहीं है। इसलिए थोड़ा केयरफुल जब भी इस तरह के खिलौने दे रहे हो, कुछ भी कर रहे हो। फिर इस तरह का ये छोटा हाथी है या फिर नर्सिंग पिल्लो बोलते हैं, तो नर्सिंग पिल्लो जब आप दे रहे हो तो हेल्प करता है बैठने के लिए। तो जब पाँच कंप्लीट हो रहा है तो बच्चा अपने आप 80 परसेंटेज अपने आप ही बैठना चाहिए, हल्का सा आगे लीन हो जाना चाहिए, लेकिन 80 परसेंट बच्चा अपने आप ही बैठना चाहिए। तो ये नर्सिंग पिल्लो हो गया, ये पिल्लो हो गया, हेल्प करता है कि पीछे से थोड़ा बहुत सपोर्ट हो गया, अपने आप ही बैठने के लिए ट्राई करते हैं। फिर इनके right side brain, left side brain दोनों को, जैसे अंगूठा चूस रहा है ये भी होना चाहिए, कभी एक फिंगर डालता है, कभी सारे फिंगर डाल लेता है, उल्टियाँ भी करने के लिए कोशिश करता है फिंगर डालकर, लेकिन दो साल तक ये नॉर्मल है, करने दीजिए, उसको अच्छा लगता है ये सब कुछ, दांत आ रहा है, सूथनिंग है, उसको पसंद आता है, तो ये करने दीजिए, टोकिए मत, रोकिए मत। दो साल के बाद आ रहा है तो तब गलत बात है। फिर आप देख रहे हो कि आ, तस्वीरें हैं बहुत सारे, कलरफुल है, क्योंकि ये अभी कलर देखना शुरू हो जाएगा पांचवा महीने के लिए, अंदर ही फोर कंप्लीट फिफ्थ जब आता है तभी बच्चे कलर देखना शुरू कर लेते हैं। तो ये है चिकन हन बोलते हैं, पीछे ऐसे लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हो। इसमें फ्रूट्स है, फ्लावर्स है, इस तरह छोटे छोटे कलरफुल एनिमल्स है। फिर आप किताबें में पिक्चर्स दिखा सकते हो कि बच्चों को अपने रूट से जुड़ाना चाहते हो तो मैं रामायण इनको पिक्चर दिखाता हूँ, स्टोरी सुनाता हूँ। और ये कृष्ण भगवान का है, ये बहुत ही अच्छा स्टोरी है इसमें, इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो फिर से बनाऊंगा पौधे के रिलेटेड। और इस तरह के रामायण हो गया, कृष्ण जी की छोटी छोटी कहानियाँ हो गया। फिर आप देख सकते हो इस तरह के एप्पल, फिर इस तरह के टॉयस आएंगे कृष्ण जी का, गणेश जी का, हनुमान जी का। आप बहुत सारे टॉयस देखते हो जो टेडी बियर का होता है और बहुत सारे अलग होता है, लेकिन अपने रूट्स के साथ अटैच वाला टॉयस लेकर आओ। ये म्यूजिकल टॉय है, जैसे कि आप इसको दबाते हो तो तो आप ये देख रहे हो म्यूजिक वाला है जिसमें म्यूजिक आता है, तो बच्चों को इस तरह के म्यूजिक पसंद होता है।
फिर इसके बाद इस तरह के टॉयस है जो उल्टा लेटने में पसंद होगा। अभी उल्टा लेटना बच्चा शुरू कर देना चाहिए, पाँच कंप्लीट हो गया है तो आप देख रहे हो इससे पहले आपने वीडियो में कि बच्चा उल्टा लेता है। तो शुरुआत में जब चौथी महीना कंप्लीट होता है तो थोड़ा थोड़ा उल्टा लेटता है, लेकिन पाँचवीं महीना में उसे मोर ज़्यादा एंकरेज करने के लिए इस तरह के टॉयस होंगे जो आगे पीछे जाएगा, आवाज़ आएगा, ठीक है, उससे भी आएगा, इस तरह के वोबल होगा, ठीक है, आगे पीछे घूमता रहता है, ठीक है, उससे भी उनको हैंड आई कोऑर्डिनेशन आएगा। जो क्रिकेट खेलते हैं ना, जो बॉल कैच पकड़ते हैं, वो एग्जैक्टली कैसे पकड़ते हैं, hand eye coordination, reaction time. तो ये यहाँ से ही शुरू होना चाहिए, लेट नहीं होना चाहिए। जैसे आपने देखा होगा तारे ज़मीन पर बच्चा कैच पकड़ना लेट हो जाता है। ये सब कुछ इसलिए होता है कि बच्चा लेटली हम सिखाते हैं उन्हें, उनको टाइम पर सिखा रहे हैं तो बहुत जल्दी सीख लेगा। और ये बहुत ही पसंद है उसे, हमेशा मुंह में रख लेता है। और इसमें पॉजिटिव क्या है कि ये टच नहीं करता, इसका डिजाइन ऐसा है कि आंखों में डैमेज नहीं होता, कहीं चोट नहीं लगता, वो मुंह में डाल लेते हैं, बहुत अच्छा लगता है। और ये देख रहे हो फ्रॉग बनाया, एक फ्रॉग है, एक छोटा सा फ्लावर है। इस तरह आप भी बिजी रह सकते हो। क्या करना है कि बच्चों के साथ पैरट ट्राई किया है तो ये रहा एरोप्लेन, ये सब कुछ। फिर इन्हें अपना मम्मी का जो मिल्क होता है, अगर मम्मी बहुत ही बिजी है तो ऑटोमेटिक स्क्वीज़ कर कर मम्मी का मिल्क स्टोर कर सकते हो और वो दे सकते हो बच्चों को। और उनको बॉटल पकड़ना आ जाना चाहिए पाँचवें महीने में। और पाँचवें महीने के बाद बच्चे जब सीटिंग हो रहा है, हाथों से ऐसे ग्रिप कर कर लकड़ी का डिफरेंट डिफरेंट आवाज़ आना चाहिए। फिर उसके बाद बैठकर कि बैठकर करेगा क्या, हम हम बोल रहे हैं बच्चों को बैठाओ, लेकिन बैठा कर करेगा क्या, वो इम्पोर्टेंट है। इस तरह का कुछ चीज़ें दोगे तभी वो अट्रैक्ट होगा, बिजी होगा, वरना नहीं होगा। और इसमें देख रहे हो किताब है, जैसे कि पेपर ये फाड़ कर मुंह में डाल सकता है, लेकिन आप इस तरह का किताबें दे रहे हो तो ये खोलेगा, खोलने की ट्राई करेगा। और इसमें आप भी कहानी उनको सुना सकते हो, छोटा मोटा कहानी बना सकते हो, जैसे कि ये लायन है, जिराफ है, फिर जीब्रा है। और उनको ये गेम बहुत ही पसंद है कि कुछ छुपा कर आप उनका चेहरा देख रहे हो। देखो अभी देखते हैं, तो इनको ऐसा पसंद है कि छुपा कर उनका चेहरा देख रहे हो तो वो हंसेंगे, बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करेंगे, ठीक है। तो इस तरह मुंह में डालने के लिए कोशिश करेंगे। तो ये सारा सेफ है, ठीक है। तो और कुछ जैसे कि ये कृष्ण भगवान जी का भी एक टॉय है, जैसे इसमें आप खोलोगे ठीक है कृष्ण भगवान जी क्या कर रहे हैं मम्मी के साथ, वही अटैचमेंट होता है कि बच्चा और मम्मी का। बहुत ही छोटा बुक है, इसमें थोड़ा और स्टोरीज होता तो अच्छा होता। तो रूट्स के साथ टचिंग और ये जो तस्वीरें भी है बड़े बड़े हैं, जब इनको बैठाने के लिए कोशिश करते हो तो ज़्यादा देर कैसे बैठेंगे? जैसे उल्टा लेटना है, पहले थोड़ा लेटता था, फिर हमने मिरर दिया, फिर इस तरह के टॉयज दिए। सो, ये सब कुछ होता है दोस्तों मतलब इतना कुछ होता है कि हम कुछ बच्चों को ख्याल नहीं करते लेकिन इन सब कुछ करना पड़ेगा। जैसे ये लोटस देख रहे हो और ये लोटस फ्लावर जब उसको बहुत ही नज़दीक देते हैं तो वो खुशबू भी देखता है उसमें कि यार कौन सा खुशबू है। मतलब ये डिफ़िकल्टी है बच्चे हमेशा रोते रहते हैं। अभी देखो उसका फोकस बिगड़ गया है फिर हम वो टॉय देंगे फिर वो अपने आप ही साइलेंट हो जाएगा। देखो उसमें आवाज़ आ रहा है। उसी तरह उसके पैर के लिए एक फुटबॉल होता है जिससे वो किक करता रहता है तो उसे मज़ा आता है। फिर हाथों के लिए भी कलर कलर बॉल आता है, उसे टच करता है, क्योंकि अभी ये कलर देखना शुरू हो गया है। नॉट ओनली कलर देखना, उसको कलर का डिफरेंट शेड्स भी देखना शुरू हो गया है कि ये डीप कलर है, ये लाइट कलर है। तो ये सब कुछ आपको अभी से बोलना शुरू करवा देना पड़ेगा, तभी जाकर वो सीखेंगे। और कंटिन्यूसली बिजी कंटिन्यूसली बिजी ऐसे पेरेंट्स आपको उन्हें बिजी रखना है तो बहुत ही क्रिएटिव रहना पड़ेगा। ये सब कुछ कर रहे हो तभी वो एंजॉय करते हैं, वरना वो बोर।